हम सब के प्रिय भगवान शिव का जर्मिन नहीं हुआ है वो स्वेम्भू है लेकिन पुराणों में उनकी उत्पत्ति का विवरण मिलता है विश्णु पुराण के अनुसार ब्रह्मा भगवान विश्णु की नाभी कमल से पैदा हुए जबकि शिव भगवान विश्णु ज स्वेम को शेष्ट बताते हुए लड़ रही थे तब एक जलते हुए खंबे से भगवान शिव प्रकट हुए शिव पुराण में वर्णे शिव के जर्म की कहानी शायद भगवान शिव का एक मात्र बाल रूप वर्णन है इसके अनुसार ब्रह्मा को एक बच्चे की जरू रहा है तब भगवान शिव का नाम रुद्र रख जिसका अर्थ होता है रोने वाला शिव तब भी चुपने हुए इसले ब्रह्मा ने उन्हों दूसरा नाम दिया पर शिव को नाम पसंद नहीं आया और फिर भी चुप नहीं हुए इस तरह शिव को चुप कराने के लिए ब्रह्मा ने आठ नाम दिये और शिव आठ नामों रुद्र, शर्व, भाव, उग्र, भी, बशुपती, इशान और महादेव से जाने गए शिव पुराण के अनुसार ये नाम प्रती पर लिखे गए थी शिव के इस प्रकार ब्रह्मा पुत्र के रूप में जम्र लेने के पीजे भी विश्णु पुराण की एक पुराणी कता है इसके अनुसार जब धर्दी, आकाश, पाताल समे पूरा ब्रह्मा जल मग्न था तब ब्रह्मा विश्णु और महेश के सिवा कोई भी देव या प्राणी नहीं था तब केबल विश्णु ही जल सतय पर अपने शेशनाक पर लेटे नजर आ रहे थे तब उनकी नाभी से कमल लार पर ब्रह्मा जी प्रकट हुए ब्रह्मा विश्णु जब स्रष्टी के संबंद में बाते कर रहे थे तो शिवजी प्रकट हुए ब्रह्मा ने उन्हें पैचानने से इंकार कर दिया तब शिवज के रूट जाने के भाई से बगवान विश्णु ने दिव्वे दृष्टी प्रतान कर ब्रह्मा को शिवज की याद दिलाई नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपको ले स्पाइसी बीची चैनल पर जलक के साथ वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल भी मत भूलेगा ब्रह्मा को अपनी गल्दी का एहसास हुआ और शिवज से शमा मांगते उन्होंने अपने पुत्र रूप में पैदा होने का आशरवाद मांगा शिव ने ब्रह्मा की प्रात्ना स्विकार करते हैं उन्हें ये आशरवाद प्रदान किया जब ब्रह्मा ने इस रश्टी की रश्णा शुरू की तो उन्हें एक बच्चे की जुरुत पड़ी और तब उन्हें भगवान शिव का आश्रिवाद ध्यान आया अधा ब्रह्मा ने तपस्या की और बालक शिव बच्चे की रूप में उनकी गोद में प्रकट हुए तो कैसी लगी दोस्तों आपको आज की वीडियो हमें कमेंट बॉक्स में बताना बिल्कुल भी मत बूलेगा इस्ट्री अनिमल्स को फीच कराना पेड़ बादों को पानी देना और हेल्प करना बहुत जरूरी है मैं भी करते हूँ आप भी कीजिये बोलो ओम नमस्षिवाद